आज के इस वीडियो में आप सभी को मैं बताने वाला हूं कि आप ऑनलाइन ये कैसे पता लगा सकते हैं कि आपके वाहन का भारत स्टेज कौन सा है। भारत स्टेज से मतलब है कि बी एस सिक्स गाड़ी है आपकी, बी एस फोर गाड़ी है, बी एस फाइव गाड़ी है। तो ये अगर आपको पता लगाना है, कई बार क्या होता है कि हम ऑनलाइन कोई भी रजिस्ट्रेशन करते हैं तो गाड़ी का भारत स्टेज मांगा जाता है। फॉर एग्जाम्पल, आप ऑनलाइन अपने वाहन के लिए H S R P number plate book कर रहे हैं इस प्रकार से, तो जब आप ऑनलाइन नंबर प्लेट बुक करेंगे तो कई बार यहाँ पे भारत स्टेज मांगा जाता है कि आपके वाहन का भारत स्टेज कौन सा है। तो ये जानकारी आप बड़े ही आसानी से ऑनलाइन निकाल के पता लगा सकते हैं कि आपके वाहन का भारत स्टेज कौन सा है। तो step by step complete detail में आप सभी को जानकारी देने वाला हूं। तो आइए दोस्तों, चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पे। इसी वीडियो के नीचे लिंक मिलेगा, वहां से इसे आप ओपन कर सकते हैं या फिर यहां पे परिवहन dot G O V dot in लिख के सर्च करके भी ओपन कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे क्लिक करना है, नो your vehicle detail पे क्लिक करना है, फिर यहाँ पे क्लिक करना है, फिर मोबाइल फ़ोन नंबर यहाँ पे डालने हैं। मोबाइल फ़ोन नंबर यहाँ पे डालने के बाद जस्ट इसके नीचे ईमेल आईडी डालनी है। ईमेल आईडी डालने के बाद ये जो कैप्चा कोड दिखाई दे रहे हैं इसे यहाँ पे डाल के जनरेट ओ टी पी वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही जनरेट ओ टी पी पे क्लिक करेंगे एक ओ टी पी नंबर भेजे जाएंगे, वह ओ टी पी नंबर यहाँ पे डालना है और वेरीफाई पे क्लिक करना है। वेरीफाई पे क्लिक करते ही अगले वाले भाग के अंदर यहाँ पे अपना नाम लिखना है और उसके जस्ट नीचे पासवर्ड क्रिएट करने हैं आठ अंकों के, जिसके अंदर अल्फ़ाबेट, नंबर और स्पेशल कैरेक्टर होने चाहिए। तो यहाँ पे आठ अंकों के पासवर्ड आप क्रिएट करेंगे और उसको यहाँ पे कंफर्म करके सेव पे क्लिक करेंगे। अब आपका अकाउंट बन चुका है तो वापस यहाँ पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे मोबाइल फ़ोन नंबर डालने हैं जिससे आपने अकाउंट क्रिएट किया है। मोबाइल फ़ोन नंबर डालने के बाद कैप्चा कोड यहाँ पे डालने हैं। कैप्चा कोड डालने के बाद नेक्स्ट पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे जो पासवर्ड आपने अकाउंट के रखे थे वो यहाँ पे डालने हैं। पासवर्ड यहाँ पे डालने के बाद कंटिन्यू पे क्लिक करना है। उसके बाद एक ओ टी पी नंबर भेजे जाएंगे, वो यहाँ पे डाल के वेरीफाई पे क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पे आ जाएंगे। अब व्हीकल रजिस्ट्रेशन नंबर यानी कि जो आपकी आर सी है उसके ऊपर ये व्हीकल रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाएंगे, वह यहाँ पे डाल दे हैं। तो यहाँ पे व्हीकल के नंबर डालने के बाद जो कैप्चा कोड है उसे यहाँ पे डालना है। कैप्चा कोड यहाँ पे डालने के बाद वाहन सर्च वाले ऑप्शन पे जस्ट आपको क्लिक करना है। जैसे ही वाहन सर्च वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो वाहन के भारत स्टेज नंबर दिखाई देने लग जाएंगे। तो अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे भारत स्टीम स्टेज थर्ड ए लिखा हुआ आ रहा है। तो इस प्रकार से किसी भी वाहन के भारत स्टेज नंबर आप इस प्रकार से निकाल सकते हैं कि कौन सा भारत स्टेज उसका है। तो यहाँ पे थर्ड ए है। तो इसी प्रकार से आप भी ऑनलाइन बड़े ही आसानी से आर सी का स्टेटस आप देख सकते हैं। यह तरीका था वाहन का भारत स्टेज चेक करने का। आप स्टेप बाय स्टेप समझ चुके होंगे कि किस प्रकार से आप अपने वाहन की आर सी के माध्यम से यानी कि रजिस्ट्रेशन नंबर के माध्यम से bharat stage का पता लगा सकते हैं। तो अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना है, ऑल नोटिफिकेशन ऑन करना है, जिससे कि ऐसे ही और वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो बाय बाय दोस्तों।